हेलो फ्रेंड हाई दिस इस यूर गाइड वेलकम टू यू पीस सी पर सिवरेंस आज हम यहाँ पे वीजनास का पीटी थी सिस्टिफाइ जो मैगजीन है एंवर्मेंट का वो डिसकस कर रहे हैं यहाँ पर इससे पहले मैंने छे पार्ट इस टॉपिक के मतलब जो मैगजीन है पीटी थी सिस्टिफाइ एंवर्मेंट की इससे रिलेटेड मैंने छे पार्ट डाले हैं आज हम यहाँ पे स्टेटर्स ऑफ दर लिफट इन इंडिया 2018 से स्टार्ट करेंगे अगर आपने वह नहीं देखा होंगा तो प्लीज आप एक बार जाहिए मेरे चानल पर वहाँ प मेरे टेलीगराम चानल्स जाना है और यहाँ को यहाँ हो सकते हैं यहां पर यहाँ पर यहाँ ब्लीगराम चानल कर सकते हूं हमें ऑप 54708 करके यह यूपी आया है और यही पेटियम है मेरा आप यहाँ पर वॉलेंटियर मतलब कंट्रिबूट कर सकते हो और इससे हमारी परसेंट स्ट्रीम की हेल्फ होंगे और यहाँ अगर कॉपिरेक्स ट्राइक आता है सब्सक्राइब एक मिनिट इस चैनल पर जैसे हम मैगज करके यहाँ पर लिंक दिया है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मतलब लिंक दे दूँगा और चैनल के अबॉट सेक्शन में पर आप जाकर यहाँ पर देख सकते हो यूपीसी इंजिनियूटी आप इसे मतलब सस्क्राइब कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर यूपीसी क्यूरियसीटी करके ठीक है तो यह दो चैनल को आप जोइन कर सकते हो अगर फ्यूचर में आप मुझसे कनेक्ट करना रहना चाहते हो अगर यह चैनल बंद होता है तो यहाँ पर मैं लिंक वगरे शेयर करते रहता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर पीडियोफ लिंक्स वगरे जो भी है और जो भी नोटिफिकेशन वोगे देना होता है तो मैं यहाँ पर आपको देते रहता हूँ ठीक है यह मेरा टेलिग्राम चैनल है तो यही मुझे इंपरमिशन देनी थी तो हमारे टॉपिक पर आते है तो अभी यह न्यूज में था स्टेटस इंडिया में कितना है नियर अबाट थर्टीन थाउजन के आसपास है ठीक है सिक्स्टी परसेंट आप इंक्रीज हुआ है कंपेर टो प्रिवियस क्लाइब एस्टिमेट जो 2014 में हुआ था हाइस पोप्लेशन है स्टेट वाइस हाइस पोप्लेशन है मध्यपदेश में फॉ इस्टन गाट इस्टन गाट एंड सेंटर एंड यह विस्टन गाट ठीक है और उसके बाद यहां पे लिफोड के बारे में जा पर दिया है इंडियन सब स्पीसीज एंटरा पार्डूस का जिसे बोलते है इस फाउन इन ओल्ड फोरेस्टेट हैबिटेट इन दे कंट्री अ पार्ड पोर्ड पोचिंग इंडिया रिसेंट स्टेडी अबी ट्राफिक इंडिया उसने उन्होंने रिविल किया है नवढ पर तैसे बाट इस बाट इढ की एंडिया रिविल अट देट्क टरीण ग्रीए इंड वर्लेव ट्रीड हुर्टेग उरिजेट इंड पुच्छिंग इंटाइड पूचिंग इंड पोरिए इंडिया उल्जा पूचिंग तुचिंग इंटुचिंग आ रिपूट् सेटी कंजर्वेशन एंड सस्टेनेबल डिवलेप्मेंट इट एज एट वस्टेबलिश्ट बाइंटीन सेवेंटीस में से इस्टेबलिश किया गया बाइद आइसी अन इंटरनाशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर एंड वर्ड वाइड वर्ड फंड फॉर जो कॉंफ्लिक्ट होता है एंड कंजर्विंग दर लिवर्ड पॉपलेशन और यहां पर थेट जो थेट क्या है वुचिंग है है एबिटेट लॉस एडिपलीशन ऑफ नैचरल प्रे एंड हमन कंप्लेक्ट है उसके बाद में नेक्स्ट टोपिक है हमारा यहां पर यहां प चाहां पॉट अप्र यहां प्रोजेट लॉस फोर्जेट इसे शेक्योर हमालया भी बोलते हैं सेक्योर हमालया ध्यान में लखना यह स्नो लिवर्ड से रिटीज़ है अद प्रोजेक्ट लुकं फेसे दॉन अचरुब धेटेशन प्रोग्रम यहां दर फ्रॉन किया गया थ उसके बाद में Snow Leiford Conservation Center, इसका एम क्या है? To protect the animal with the help of the local community and also give the employment to local from the nearby villages through tourism. It also aims to conservation and conservation of the Himalayan ecosystem. Snow Leiford के बारे में यहाँ पे नीचे दिया है, एक Schedule 1 में आता है, Animal Under the Wildlife Protection Act of India and ICN में इसका status vulnerable है. They are listed under the Appendix 1 of the sites के इसमें आता है, Appendix 1 में. उसके बाद में यहाँ पे animal face many threats to its existence due to the poaching and habitat destruction in India. Have inhabited the Himalayas and elevation all ranging from the 3000 to 4500 meter across the Jambu, Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Shikkim and Arunachal Pradesh में यह पाए जाते है. और इस एरिया contributes about 5% of the total global Snow Leiford range. मतलबे 5% यहाँ पे पाए जाते हैं. इन उत्तराखंड Snow Leiford are found in Nanda Devi Biaspare Reserve, Gangotri National Park and Ascot Wild Lab Sanctuary में पाए जाते हैं. ठीक है, उत्तराखंड में ठीक है, Nanda Devi Biaspare Reserve, Gangotri National Park and Ascot Wild Lab Sanctuary ध्यान में रखना. उसके बाद में यहाँ पे इन्फोग्राफिक्स देखते हैं. अदर कंजर्वेशन में जास कौन-कौन से लिए गे हैं by the government द्वारा. So, Project Snow Leiford यह अभी अक्सर नीज में रहता है. अदर कंजर्वेशन में रहता हैं. अदर कंजर्वेशन में रहता हैं. The First National Snow Leiford Population Assessment जो इस्टिमेट करता है the population of the Snow Leiford in the Indian Ranges. उसके बाद यहाँ पे लैंड्सकेप हैं. इंडिया इस राटी इडेंटिफाइड थ्री लाज लैंड्सकेप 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 फॉर दो स्नौ लैफड. अदर कंजर्वेशन में रहता हैं. उजबे किस्तान है, पाकिस्तान है, ताजी किस्तान है, कजाकस्तान है, रिपब्लिक है, मंगोलिया, प्रक्षियन फेडरेशन में पाया जाता है, चाइना, भूटान, नेपाल, इंडिया, अफगानिस्तान. उसकी लोकेशन आप अच्छे से ध्यान में रखी हैं, ठीक है, यह मैप. सब्सक्राइब करने रूल किया था, फेवरिंग आप दे क्रेटिंग दर सेकंड होम, मतलब उन्हें और दुसरी जगह भीजने की बात हो रही थी, सुप्रेम कट वारा दोजाते रामें बात की थी, तांस लोकेट करने के फ्य आप देम टू कुन्णो वाइल लेफ सेंक्च पूपलेशन होता है, फूड फाइंग और एंड इन फाइटिंग अमंग जो लाइन्स, जो लाइन्स के बीच में फाइटिंग होते हैं, उससे मतलब इनकी पॉपलेशन डिक्रीज वरी है, तिल देट, नॉत अस इंगल अगिर लाइन थांस बेन टांस पोर्टेट गुजर इनकी गुजरात जो गुवर्मेंट है, उनका कहिना है, इसका साइंटिफिक ने में पैंथरा, लियो, परशिया, परसी का ठीक है, यह पुचा नहीं जाता है, बट आपको बताओना चाहिए, आइसें इंडेंजर काटिग्री में आता है, इसेंटिक लाइन लाइन और अच्टिक लाइन का एंडेंजर यह टिक है, लिस्टेड इन इस्केड लगाइन परसेंट इन लाइन परसेंट इन लास्ट फई एर जह जो जोटर मतलब भी टाइगर लाइन है, वार इंडिया में, और इस रिजन गुजराद इन अधर रिवन अरिया, कुस्टल सहरास् इस रिजन लाइन आफ्रिकान वार इंडिया में अपने इंडिया में लास्ट था, वो मार दिया गया था सब्सक्राइब एक्सपोर्ट लुक फॉर बेस्टाइब बेस्ट सेप्टी एंड टोफोग्राफी चीता वस डिकलेर एक्स्टेंड इंटीन फिट्टी तो में एक्स्टेंट हो गया था मतलों खतम हो गया था हमारी इंटे में नहीं पाया जाता है है शॉट्लिस किया था साइट इंक्लुड कुनो पालपूर सेंग्च्यूरी नवरादी संक्च्यूरी एंड गांदी साग्योड सेंग्च्यूरी एंड माध्यो नैशनल पार्क ओल लाइंग इनमत्द्द की नहीं राखना था ग्शा दशाफ के वा था सेंट्टर इंपोर्ट करने की बात हो रही है वाम गुज्रात से ठीक है और हावेवर इन 2013 सुप्रेम कोट ने ग्याच किया दा प्लैंड पालपर साइटिंग रिजन लाइक पॉसिबल कॉंपलेक्टे विद पैरलल प्रोजेक्ट अट्विक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् टाइगर कंजर्वशन ऑथरेटी डिस्क्रेशन टू बी टेकन बाइद प्रोपर सर्वेज एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कि अधाल है थोड़े ज्यादा है पोपलेशन अफ्रिका में और आश्या में इरान में एटिकल एंडेंगर कऊ में और एश्याटिक चीता is much stronger and faster than the African चीता जो एश्याटिक चीता जो होता है stronger होता है faster than the African चीता इंपोर्टन्ट फैक्ट है ज्यान में रखना तो नेक्स टॉपिक पर आ दे हैं वल्चर एक्शन प्लाइन 2020 से लेकर 2025 तक है अभी नीज में था क्योंकि तक है करिया ओट किया है अभी एक्स्टेंट किया जाएंगे तो टॉपिक तक नॉट जट हाल डिकलाइज बट टॉपिक्टिवली इंक्रिज दवल्चर नंबर से थ्रेट कहा है वल्चर इंक्लूजन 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 एंट्रो क्यूशन होते हैं अनिंटेशनल वल्चर जो है डिकलाइन हो है 99 परसेंट ठीक है तो इंपोर्टन फैक्ट है ध्यान में रखना तो यह आप इंप्रक्रापिक्स में दिया है थोड़ा जूम करता हूं ताकि आपको वीजिवल हो सके वल्चर एक्शन पैं 2020 से लेकर 2025 तो सबस्ट यहां पर डाटाबेस on emerging threat to the वल्चर कंजर्वेशन उसके बाद में स्टैब्लिश किया जाएंगा फूर रिस्क्यू सेंटर इन फिंजोर भूपार गोहार्टी एन हैदराबाद एन एक लिस्वन वल्चर से जोन यहां पर स्टेट में होंगे उसके बाद यहां पर रिगूलेट किया जाएंगा सेल आप प्रॉम्द वेटर्नेरी यूज और डाकलो फिन्ना की जो मतलब वॉमन कंसुम करते हैं जो मरने के बाद में यह वल्चर क्या होते हैं मतलब उसको उसको इन के लिए हमपूल होता है उसके वाज़े से यह मर जाते हैं कि रिडने फिलर के वाज़ेसे वल्चर सो गंजर्वे यूपी तरिपूरा मारस्टा करनाटा का यहां यहां पर यह किया जाएंगे और डाटापस और अमर्जिंग थ्रेट वल्चर गंजर्वेचन यह पढ़ लिया तो यह एक्शन प्लान है ध्यान में रखना थोड़ा क्या क्या हो रहा है वल्चर से लेंटेड च्छोटा सा ट वल्चर यह एके लेंटि क्रिटीकल एनजर्टर है रे्ट वल्चर यह बिआरेंटापस यूर्फीर में ग्रीफ़न बक हो टाओन premiers अच्छोटा अनुर् स्कrrन ऐधायीं चैनल बदो को जेंगे उसके बाहें हैं अभी रिपोर्ट पॉबिश्टरी अपावर एंड राजस्तां गोर्मेंट है रिजेक्टेट डवाइप इंडिया प्रपोजल तो पूट ओल्ड पावर स्टांस्मेशन लाइन पासिंग तुरू थे जिए बात हो रही थी यहापे जो यह ग्रेट्व इंडियन बस्टर मतलब जो तार होते हैं एलेक्ट्रिक टांस्मेशन लाइन उसको टक्रा कर मतलब यह मर जा दे हैं अर्लियर इंट्वर्जन नाइटीन टीबुनल एंड सजेस्टेट सम्रेक्मेंडेशन तो प्रोटेक्ट जीएएएब उसमें क्या है मिटिगेटिंग ओल्ट पावर स्टेशन यह उनको मतलब हमला कर दे हैं उनकी ब्रीडिंग को मतलब खतर है राजस्तान फोरेस्ट डिपर्मेंट ने आपे एंगेज करना है विद लोकल कमनेटिस तो प्रमोट दा बस्टर्ड प्रेंडली अक्रिकुल्चर प्रेक्टिसेस करना है और गुरो करना है क्रॉप्प्प् अच्छे तरिखी से दिया है मैंगेजिन में इसमें इसमें आता है नीट्मेंटीर यह विधा इन्ट में देंट रस दिया इन इंट इंडिया अनि इसटन पहस्टन में सब्धान नुट्रेंट गुज्रात ने नुट्वरोवर्सटर में बलारी करना टका में रहा है यह पर पाएजाते हैं अब्धलिप्ट है अएब जाजर एप में इस में पर पिद्धा इसके बाद में आ पर इलेटेद इन्यूस है, फोखरन फाइर फारफ्लाइबर्ट दिवर्टर रहें, यह क्या है? एक initiative मिनिस्ट्य आप इंवर्मेंट और फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंड का अलॉंग विद वालाइब कंजर्वेशन सोसाइटी डब्लू इसे तो यह फ्लैश होंगे इसे जो इसे पूल को मतलब वायर्स होते है ना इसे जो यहां पर यह फायर्स बाइवर्ट रहें जैसे मतलब फ्लैश होंगे तो उससे टक राइंगे नहीं अगुवानी घाट बिच और गंगा तो गंगेटिक डॉल्फिन यह फॉर्स फॉर्स ऑब्जर्वेटरी इसका एम कहें तो प्रमोट न एको तूरिजम करने के लिए और वुड भी नो एड़र्स इंपक्ट होंगा ओंगा उन्द रिवर्स एकोलोजी एस दो अब्सेवेट अगुवानी गाट बिच अवर दा गंगा तो गंगेटिक डॉल्फिन यह फ्रीफर एडिप वाटर इन अरौंड प्रिवर्स और दे रिवर्स और दे रेलेवल इंडिकर देवर्स एंड एको सिस्टम और यह पर जो नशनल एक्विटिक अनिमल आफ वाइ इंडिया है ईया पंग यह इसे इथिस ऑल्सो अंच सेटीज़ के इन prescribed अंगेटिक अनिमल अंगेटिक अनिमल आप एंडिया है थीक है गंगेटिक डॉल्फिन ध्याद में रखना हमारी इंडिया का नैशनल नैशनल अक्विटिक अनिमल है उसके बाद यहां पे फाउंड किया गया है गंगेज ब्रमभुत्रा मेगना और करनफुली सांगुर रिवर सिस्टम आप नेपाल इंडिया और बांगलादेश आ यह पाए जाते हैं मेजर थेट्स के हैं डॉल्फिन इन इंडिया ओर फिचिंग इन हैबिटेट और पॉपलेशन एन इंपस्ट्रक्ट्चर उसके बाद में यहां पे जो गंगेटिक डॉल्फिन सार वन अमंग तो 21 स्पीस इडेंटिफाई किये अंडर दा सेंट्रल स्मू अध्सरें इंपट पा इंडेश ट्रफिक एर केनल सेंटीपलेशन अफ दिप्रेशन वे बेस उन दॉल्फिन पोपलेशन प्रामट कि यहां अंड इंडू सुथ पोल्फिन है और देंडीक ना नोर्थे ऐन विपाट्स और आवर पार्स आइं पास्तान में पया जाती है य मधी कि लाइभं और ऺुको थे विए तॉरखफीन दॉपीन इस नबच रिए टीक अनिमल के यह थे आपई सिस्प्स्राक्ची स्थ पहलं біль थे और एवड़ विए से बस टत्रींगड दर спорт करते हैं तो लिव इन अच्छी ज़्य जब्रेकिश ब्रेकिश वाट नियर दोश्ट इंडियन ओशन हम बैग डोल्फिन इसका विस्ट इंडिन जर्ट अधिक यह प्रिफर करते हैं शालो नियर दो शॉर वाटर्स फ्टर्स इंड इन अच्छी इन अच्छिंट रीज आई य तो यह ध्यान में रखना इंडियन फर्स्ट डॉल्फिन अब्जर्विटर करें बारे में तो डिफरेंट डिफरेंट डॉल्फिन की काटिगरी है उसका स्टेटस ठीक है फिशिंग कैट यह भी नीज में था अभी नीज में था क्योंकि चिलका डिवल्प्न आथरीटी नह क्या है इस अन अड़के सिमर है और यह जोन टू एवन राइव तो कैश्ट डबीच मतलब है फिश केम अंटिंग करतिया यह नॉक्टर नले अफ़र्ट फॉम फिश अल्चो प्रेंट अन प्रॉक्स एन जो कुस्टाशियन कुस्टाशियन सोते स्नेक्स वते बर्स आश्यो अन ड़के अस अफ लार्जर अनिमल वेटलेंड आर दा वल्च फेवरेबल है अपिशिंग कैट एंड एंड आर मेंदली फाउड इन दे मैंगरुज फोरेस्ट अफ दे संदर्बंस रिजिन में मतलब पाये जादिये अरूंड चिलका लेक फूटिल्स आफ दे हिमालयान अ लिए अपिंडिक्स टू में आता है ठीक है ध्यान में रखना अपेंडीक्स तू में आता है स्केडूल वन में आता है वा इंडेंड वालेप्रोटेक्शन एकट ने लूट गया दो के अटियर्वाय प्रोटेक्श्ट कर प्रूटिक उंद रहंतिंग से इनको मतलब पूट यह भी इसका मतलब थ्रेट है दो जर्बारा में किया हुआ था है वेस्ट वेंगल गवर्मेंट ने अपशिले डिकलेर किया था फिशिंग क्याट एज स्टेट अनिमल ठीक है यह भी इंपोर्टन अपैक ध्यान में रखना अब चिलका लेक के बारे में आपे दिया है चिलन ब्रैकिश वाटर लेक है और शालो लगुने विद इस्चेरियन चरेक्टरिस्टिक इन अडिशा इस लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लगुने इन अशिया इंडिया इंडिया's oldest रैंसल साइट है और जो नाल बना नोटिफाइड वर्ड सैंक्चुरी अंहें अंडर दा वाडलेफ प्रटेक्शन एक इसमें इंक्लूट किया गया था मॉन्टिक्स रिकॉर्ड थेटें लिसमें 1993 में अंडर दा रामसार कन्वेशन बट डूट दूट दे सक्सेस्फुल रिस्टोरेशन के बाद में यह लेक ठीका है तो इन्होंने उसके बाद में ट्यक्थी आटेmaill के बारे में अजा और सैन के आधिरिया लिवेंग अमंग डब फिलेमेंट्स हां ड男 Por पोटेंचिली भी पाउंड ओन अल्मोस्ट एनी सर्पेस इस्पेशली रॉक्स और आज एफिटाइट्स मेनिंग दे ग्रोव और अधिटाइट्स मतलब जो अधर मतलब प्लैंट्स पे मतलब ग्रोव होते हैं ठीक है और इसे पाई जाती है इन लोकल वार फार्लांस थीस और कॉल्ड है जूला और पत्तर के फुल भी इसे बोलते हैं इसे लाइकन्स अस्लोव ग्रोविंग एंड कैन लीव और सेंच्यूरी सम्मेजर्स यूजर्स क्या है लाइकन्स के सेफ सेपरेशन ऑफ दे मिनरल्स बाइरोडि इसन में भी इसे उस किया जाता है एक्ट जबाइब इंडिकेटर सम्में लाइकन्स आर वेरी टोलरांट टू पॉलुटांट सच इस नैट्रोजन सुल्फर कंपाउंड वाइल अधर आर वेरी सेंसेटिव प्रेंस आफ वन और बोथ आप दिस अगेमिकल्स है फिल्टर किय नहीं आप एक्प्रेस किया है डिजार टू एक्सपीडाइट अर्ली नोटिफिकेशन आप दे एकोलोजिकल सेंसेटिव एरिया आफ वेस्टर गाट अभी न्यूज में था है क्योंकि सिक्स्टेट विच फॉर्म दे विस्टर गाट मतलब जो विस्टर गाट सिक्स्टेट में पाया जाता है ठीक है कुन-कुन से स्टेट में पाया जाता है आपको मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है ठीक है और जो सिक्स स्टेट सीख करते हैं और टंट लोगनुटिकशन कंट्र करना kicks में बृड बहुँच्ट के मेंट क 노थागाहरु बहुड्ट tickets से मटलब टो यह A क्मेंड का परसंट को मतलब कमेंट को एक शूंसे भाट को डिकले करदो जो हाम होड़ जो महादोHगारद ने बोलाता था 2010 में हुआ था है यह फॉर्म एकमेंड केया था 64 परसेंट तुभी टिकलेरेज़ यह से उसके बाद यहां पे नीचे इन्फोग्राफिक्स देख लेते पहले प्रपुस्क एकोलाजीकल सेंसेटिव एरिया इन वेस्टर्ण गाट शे स्टेट में पाया जाता है गुज्रात मत महाराष्ट गोवा कनाटागा तामिलाडू एन केरला कवरिंग डिस्टंस अबाट 1500 किलोमेटर अलोंग वेस्ट वेस्टन कोस्ट ठीक है और यहां पे मैं आप में दिया है ठीक है आप देख लिजे एक बार प्रपोस्ट एको सिस्टम एरिया है टू स्टॉप दे पॉलिट अगर यह से फाइनलाइज हो गया तो ठीक है अगर इस पर मतलब मोहर लग गई सो माइनिंग मतलब प्रोइबिट के जाएंगे थेर्मल पाउर प्लैंड प्रोइबिट के जाएंगे रेड कैटेकरी जो हाई पॉलिटिंग आप दे इंडिस्ट्री होता है वो उसके बाद मे बिल्ट आप दे एरियास 20,000 मेटर एन अबो एन एरिया देवलेप्मेंट प्रोजेक्ट जो एरिया आप दे 15 हेक्टर एन अबो के होते हैं वो सब यहाप पर प्रोइबिट के जाएंगे मितलब ब्यान किया जाएंगे एको सेंसेटू जोन के बारे में देखते हैं यह यह और एकोलोजिकल फ्रजाइल एरियास जिसे बोलते हैं और विदिन दर तेन किलोमेटर साराउं पी एंड नेच्रल नेच्नल पार्क वाइल्ट आप संक्चुरी आप दे आर में टू बी शॉक एब्सर्बर होते हैं एन टान्जिशन जोन्स होते हैं फॉम दे एरियास हाई लोग प्रोटेक्शन वाइल एंड बाड़ यह नूटिफेट क्या गया था वाइद मिनिस्ट्र आप इन्वर्मेंट एंड फॉर्स्क्लामेट चेंड अन्ड दे एंवर्मेंट प्रोटेक्शन आइक शिक्स में वाइल अप इंडिशन च्राइजी दोजार दो केस्में टिक प्रोटेक्शन अचेट्व सो ये थान भांए राखना उसके बाद में यहां पर यांपे दिया है जोनल मास्टर प्लाइन य्जड दम टी फञांस्फेटर अपर बागी रती, व्रतु चसंट कर दोकुझ इस प्रमट उत्तरकाशी वस notified in 2010 its mandate is a thugan government to prepare the jnp jnp is based on the water shed approach or include governance in the area of the forest wildlife and watershed management irrigation energy tourism etc the national board for wildlife and bwl not of node not required for the certain category of the project relief project and small-scale development work involved the construction over the less than 20,000 kilo square kilometer and under the 25 megawatt capacity hydropower the plant hote in ko requiring the approval from the nbwl even if they are located within the ecosystem city zone of the national park wildlife sanctuary as per the provision of the wildlife protection and actors of 1972 kaja any non-forestry activity inside the sanctuary or the national park requires clearance clearance from the standing committee nbwl which adjudicates on industrial projects roads diversion or the like that could encroach into the protected areas be any edge of forest mnthi okay chie a care kia jade by the union environment ministeri dora athree ka so next part say ham next part may ham deni but kai hito traffic is similar to continue करेंगे ठीक है सो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा सब्सक्राइब लाइक कमेंटेंट चेह कर सकते हो और मेरे टेलीग्राम चैनल को जोइन करना मद बोलना क्योंकि यहां पर कॉपी स्ट्राइक आ गया सो आप सिप आपको सिप में वही पर कुछ दिनों के बाद इनिश्यूट्यू लाओंगा वाबर भी ठीक है तो यह पार्ट सेवन था आई तिक यस यह पार्ट सेवन था और इसकी भी प्लेलिस में इसी चैनल पर बना दूंगा तो प्लेलिस जरू चेक करना ठीक है और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए ज्याद